सो गुड आफ्टरनून दोस्तों। दोस्तों आज आपके साथ थोड़ा टॉप जो Banking News जो आ, आया है, मतलब जो इकोनॉमिक्स टाइम्स ऑफ इंडिया है, इकोनॉमिक्स इंडिया, मनी कंट्रोल, उसके साथ साथ जो आरबीआई का नया Banking News है, तो सोचा आप लोगों के साथ थोड़ा शेयर कर ले। तो दोस्तों टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ, मेरा चैनल का नाम है Knowledge IQ TV और मेरा नाम है अर्पण घोड़ा है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों आप प्लीज़ प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरा चैनल को लाइक कीजिए और मेरा बेल चैनल का बेल आइकन को प्लीज़ नोटिफाई करके रखिए, क्योंकि इन फ्यूचर अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो सबसे पहले आपके पास वो पहुंच जाएगा दोस्तों। सो आप प्लीज़ प्लीज़ मेरा Knowledge IQ TV को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आज का जो टॉपिक का चीज़ है, मैं कुछ टॉपिक के बारे में आज डिस्कस नहीं करना चाहता हूँ। तो तीन चार Banking News है, Top Banking News जो अपडेटेड न्यूज़ है लास्ट 24 आवर्स में। सो जून फर्स्ट 2021 में जो Top Banking News है तो थोड़ा आपके साथ थोड़ा डिस्कस करना चाहते हैं, जो money control, economics times of India और उसके साथ साथ जो एनडीटीवी न्यूज़ में भी आया है, तो थोड़ा आपके साथ थोड़ा शेयर कर ले। तो दोस्तों मैं इंस्टाग्राम में भी हूँ, मेरा चैनल का नाम है Knowledge IQ TV और प्लीज़ आप लोग मेरा इंस्टाग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि विदाउट सब्सक्रिप्शन मेरा चैनल इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है। सो दोस्तों प्लीज़ मेरा इंस्टाग्राम चैनल को भी सपोर्ट कीजिए। तो दोस्तों पहला जो न्यूज़ है वो बता रहे जो दिल्ली पुलिस है, तो दिल्ली पुलिस ने आईसीआईसीआई बैंक का जो फेक जो वेब पेज है उसको वार्न किया है दोस्तों। तो आप देख सकते हो दोस्तों, जो आईसीआईसीआई बैंक का जो फेक वेब पेज है वो ऐसे दिखते हैं, मतलब आईसीआईसीआई बैंक ऊपर, नीचे यूजर आईडी और पासवर्ड। दोस्तों बहुत जो कस्टमर को बहुत दिक्कत हो रही है और बहुत सारे पैसा उसका फ्रॉड हो गया है दोस्तों। सो दिल्ली पुलिस ने ऐसा जो फेक वेब पेजेस है, जिसको बोलते हैं स्पैमी पेजेस नहीं तो फ्रॉड पेजेस, इसको डिलीट करवा दिया है और इंटरनेट से इसको रिमूव करवा दिया है दिल्ली पुलिस ने। और आईसीआईसीआई बैंक का जो मैनेजमेंट है उसको भी ये चीज़ बोला है। दोस्तों क्या चीज़ जो है वो मैं आपको थोड़ा बताती हूँ। दोस्तों आपके पास अगर आपके अकाउंट, अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है, अगर नहीं भी है छोड़ आपका बैंक आईसीआईसीआई बैंक में आपका अकाउंट, तो क्या करते हैं आईसीआईसीआई बैंक से वो लोग एसएमएस करते हैं। एसएमएस करने के बाद जो शॉर्ट लिंक होता है, जो एसएमएस करने के बाद आप देखोगे डब्ल्यू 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 ऐसा शॉर्ट लिंक, तो अगर उस शॉर्ट लिंक में अगर आप क्लिक करोगे उसमें आपको केवाईसी फॉर्म फिलअप करने के लिए बोलता है। तो अगर उस शॉर्ट लिंक पर अगर आप क्लिक करते हो तो ब्राउजर में डिटेक्ट कर देगा। डिटेक्ट करने के बाद आपके पास से यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगेगा। अगर आप अपना जो बैंकिंग यूज़र आईडी है, जो इंटरनेट बैंकिंग का दोस्तों, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक का आई मोबाइल ऐप्स आता है तो आई मोबाइल ऐप्स में जो यूज़र आईडी और पासवर्ड रहते हैं, वही यूज़र आईडी और पासवर्ड अगर आप डाल देते हो तो आपका जो अकाउंट है वो दो मिनट में खाली हो सकता है दोस्तों। तो इसलिए दिल्ली पुलिस ने ये आईसीआईसीआई बैंक का जो वेब पेजेस है, स्पैमी वेब पेजेस, उसको डिलीट करवा दिया है। तो बहुत बढ़िया न्यूज़ है दोस्तों, क्योंकि बहुत अच्छा भी न्यूज़ है। बहुत लोग लोग इसको लेके शिकायत किए थे दिल्ली पुलिस के पास, क्योंकि उधर में स्पैमी लिंक आ रहे हैं। सो, दोस्तों, अगर इस टाइप का आईसीआईसीआई बैंक का कोई भी एसएमएस आपके पास आए, मतलब दिल्ली हो, बेंगलोर हो, कोलकाता हो, हैदराबाद हो, किसी भी चीज़ में आपके पास एसएमएस आए, आप प्लीज़ उस वाला लिंक को क्लिक मत कीजिए, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम का चीज़ है, ये स्पैमी लिंक हो सकता है और इसी ऐसे वेब डिजाइनिंग का स्ट्रक्चर हो सकता है आपका। ऊपर में आईसीआईसीआई बैंक का लोगो और नीचे यूजर आईडी और पासवर्ड। ये हो गया दोस्तों मेरा फर्स्ट हेडलाइन। सेकेंड हेडलाइन है दोस्तों, आरबीआई ने जितने भी फॉरेन बैंक इंडिया में काम करते हैं तो उसको फटकार लगाते हुए, मतलब फॉरेन बैंक का जो डेटा रूल्स है, उस फॉरेन बैंक का डेटा रूल्स को आरबीआई ने फटकार लगाते हुए बोला है, मतलब आप डेटा अपना कंट्री में लेके नहीं जा सकते। दोस्तों आप तो जानते ही हो, जो यूट्यूब में हम वीडियो बनाते हैं ये भी यूट्यूब यूएस का है, मतलब सारे जो चीज़ है यूएस गवर्नमेंट का खुद का चीज़ है, जैसे गूगल हो गए, यूट्यूब हो गया। सो आरबीआई ने जो इंडिया में जितने भी बैंक काम करते हैं, मतलब जो फॉरेन बिजनेस इंडिया में इन्वेस्ट किया है, जैसे मान लीजिए अमेरिकन एक्सप्रेस हो गया, उसके साथ साथ जो सिटी बैंक हो गया, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक हो गया, इस सारे बैंक का जो डेटा रूल्स है, जैसे मान लीजिए आपके पास से आपका फुल नेम, आपका मोबाइल नंबर, आप कौन सा एड्रेस में रहते हो, तो सारे एड्रेस लेके यूएस नहीं तो जो जो जिधर में जिधर में उसका हेड हेड क्वार्टर है, जैसे मान लीजिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक का हेड क्वार्टर है आपका लंदन में, तो लंदन में सारे डेटाबेस को लेके वो लोग चले जाते हैं। तो इसलिए एक रूल्स लेके बहुत जल्दी आरबीआई एक रूल्स लेके आने वाला है, जैसे आपका डेटा इंडिया में ही रहे, बाहर मत मत जाए। सो ये एक बड़ी बड़ा न्यूज़ है दोस्तों, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया चाहते हैं जब आपका डेटाबेस इंडिया में ही रहे, बाहर मत जाए। अगर बाहर लेके जाते हो लोग, सो आपका डेटाबेस से बहुत कुछ किया जा सकता है दोस्तों, ठीक है। सो इसको भी आरबीआई ने फटकार लगाया है फॉरेन बैंक्स को। तो एक सेकेंड हेडलाइन हो गया। तो दोस्तों मेरा जो टॉपिक का थर्ड जो इम्पोर्टेंट सा आ, मेरा हेडलाइन है, आरबीआई ने कैंसिल कर दिया जो महाराष्ट्र का शिवाजी राव भोसले सहकारी बैंक, इसका जो लाइसेंस है दोस्तों इसको कैंसिल करवा दिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सा न्यूज़ है। अगर इस कस्टमर, बहुत सारे कस्टमर का अकाउंट छोटा हो बड़ा हो, सबका कस्टमर के अकाउंट आपका इस बैंक में हो सकता है। अगर आपका भी इस महाराष्ट्र महाराष्ट्र का शिवाजी राव भोसले के बैंक में आपका भी कोई भी खाता है, कोई भी आप फिक्स डिपॉजिट किया हो, तो जल्दी से जल्दी उसको विड्रॉ करवा लीजिए और अकाउंट को तुरंत बंद करवा दीजिए, क्योंकि आरबीआई ने कैंसिल करवा दिया है उसका लाइसेंस। तो दोस्तों तीनों इंपॉर्टेंट न्यूज़ था, सोचा आपके साथ थोड़ा शेयर कर लूँ। तो प्लीज़ आप लोग बिना स्किप करके वीडियो को देखना। आप, अगर आप स्किप करते हो तो बहुत सारा चीज़ आपको मिसिंग हो सकता है दोस्तों। तो दोस्तों आज का टॉपिक ये तीनों था, क्योंकि मेरा टॉपिक था आरबीआई ने कैंसिल किया है लाइसेंस, सेकेंड टॉपिक था आरबीआई जो फॉरेन बैंक का जो डेटा रूल्स है तो उसको भी एक न्यूज़ है। और फर्स्ट न्यूज़ था दिल्ली पुलिस ने वार्न किया आईसीआईसीआई बैंक को, उसका जो फेक जो स्पैमी लिंक जो फ्रॉड द्वारा चलाया जा रहा था उसको भी रिमूव करवा दिया है दोस्तों। सो, आज का वीडियो दोस्तों यही ख़त्म करते हैं, लेकिन वीडियो का ख़त्म करने से पहले प्लीज़ आप लोग मास्क पहन के बाहर जाइए, विदाउट मास्क आप लोग बाहर मत जाइए दोस्तों, बहुत प्रॉब्लम चल रहा है। और प्लीज़ दोस्तों मेरा knowledge IQ TV को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे तरीके से मैं बहुत सारे न्यूज़ आपके लिए लेके लेके आ पाऊँगा in future. So please please मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.